इस दिवाली स्मार्टफोन की दुनिया में धमाता मचाने आया है रिलाइंस का जियोफोन नेक्स्ट ये मार्केट में लॉंच हो चुका है और दिवाली पर आप इसे आराम से खरीज सकते हैं अपने फ्रेंज के लिए खरीज सकते हैं अपने लिए खरीज सकते हैं अपने परिवार के लिए खरीज सकते हैं क्योंकि इसकी तीमत बेहद कम है बेहद वाजब है एक हजार नौसो निननावे रुपए में ये स्मार्टफोन आपके हाथ में होगा आपको सिर्फ एक हजार नौसो निननावे देना है इनीशिली और फिर छोटे-छोटे इंस्टॉल्मेंट्स होंगे लेकिन शुरुआत में सिर्फ एक हजार नौसो निननावे आपको देना है और ये फोन आपका होगा 4G स्मार्टफोन इतने कमदाम में शायद ही अभी बना होगा जाहिर से बात है Reliance ने एक आम आदमी को ध्यान में रखकर ये फोन बनाया है जहां expensive से expensive phones में जितने features जो होते हैं वो सारे ही features इसमें आपको मिलेंगे कोई ऐसा feature नहीं है जो मिलेंगे जो नहीं मिलेगा हम आपको दिखाते हैं इसके features तो हम आपको इसके कुछ main main features बताते हैं वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन जो main features हैं वो हम आपको बताते हैं 19999 रुपे में ये phone मिल रहा है आपको और इसमें आपको read aloud feature है यानि कि अगर आप कुछ पढ़ नहीं पा रहे हैं अभी किसी ऐसे काम में busy हैं तो ये phone खुद बखुद वो content आपको पढ़ के सुना सकता है बहतरीन feature इसी के साथ voice assistant भी है यानि कि अगर आप हाथ से नहीं operate करना चाते phone तो आप बोल करके कोई भी काम phone पर कर सकते हैं phone को आप बता सकते हैं कि आपको क्या करना है और phone अपने आप operate होता रहेगा साथी इसमें translate now feature भी है क्योंकि बहुत सारी languages को option है इसमें तो आप अपनी मन पसंद की जो language है वो आप use कर सकते हैं कोई ज़रूरी नहीं कि जो content इस language में उसी में आपको पढ़ना है आप उसको किसी भी language में translate कर सकते हैं और साथी इसमें जो camera है वो भी बहतरीन है किसी भी expensive phone की तरह इसमें वो सारे features हैं बहुत सारे filters हैं जो आजकल youngsters को चाहिए होते हैं और साथ ही साथ night photography के लिए बहुत ही बहतरीन lighting है इसमें और बहुत सारी millions of apps के लिए आपके पास इसमें accessibility है आप apps यूज कर सकते हैं बहुत सारे तो इस तरह के धेर सारे features और ये सब सिर्फ ए 1999 में और ये बहुत ही बहुत ही अच्छी बात है एक खुशखबरी है इस दिवाली तो ये दिवाली होने वाली है खुशियों वाली